नमस्ते दोस्तों, मैं हनी लालवानी, Honey Ki Rasoi Se आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके साथ में सिंधियों की एक बहुत ही ट्रेडिशनल और फेमस रेसिपी जिसे Sindhi Lola, Mitha Lola या मीठा लोलो कहा जाता है। बेसिकली मीठा लोला बनाया जाता है थदड़ी पे। थदड़ी एक सिंधी फेस्टिवल है जिसमें शीतला माता की पूजा की जाती है और पूरा दिन ठंडा खाना खाया जाता है। ठंडा खाना मतलब उस दिन गैस नहीं जलता है और ये जो मीठो लोलो है या जो और भी चीज़ें बनाई जाती हैं वो बना दी जाती हैं एक दिन पहले। तो काफ़ी सारे व्यूअर्स ने कहा था कि मैं मीठो लोलो की रेसिपी शेयर करूं, तो मेरी अम्मा की रेसिपी यानी मेरी दादी की रेसिपी मैं आज आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो अ, मेरे सिंधी व्यूअर्स से कहना चाहूँगी, अगर आज जी रेसिपी पसंद अचंदव तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कजो।
मीठा लोला बनाने के लिए सबसे पहले हमें चीनी और पानी का एक घोल बनाना होता है। तो मैंने यहाँ पर चौथाई कप से थोड़ा सा कम पानी लिया है, इसमें आधा कप चीनी डाली है। आप चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं या आधी चीनी आधी गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। वैसे फ्रेंड्स, जो ट्रेडिशनल तरीका है जो मेरी अम्मा यानी मेरी दादी बनाया करती थी, वो क्या करती थी, चार पाँच घंटे पहले चीनी में थोड़ा सा पानी डाल के छोड़ देती थी, वो अपने आप घुल जाती थी। लेकिन अभी हम इसको जल्दी बनाने के लिए कि हमें चार पाँच घंटे का वेट ना करना पड़े, हम इसे गैस पे पका रहे हैं। तो बस पानी में हल्का सा उबाल आया है, गैस हम बंद कर देंगे। ये जो चीनी आपको नीचे दिख रही है ये गर्म पानी में अपने आप पिघल जाएगी। इसे हम ठंडा होने देंगे। देखिए जो चीनी और पानी का जो घोल है वो हमारा ठंडा हो चुका है। ध्यान रखना हमें चाशनी वगैरह नहीं बनानी है, बस पानी में हल्का पानी गर्म हो जाए और हमें इसे बंद कर देना है। इसमें हम डाल देंगे इलायची। आप चाहें तो पाउडर की जगह एक दो इलायची खोल कर भी इसमें डाल सकते हैं। यहाँ हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है। मैं आपको सिर्फ दो कोकी बना के बता रही हूँ because अभी दो दिन बाद थदड़ी है तो हमें और भी बनानी है। और इसमें मैं डालने वाली हूँ तीन से चार चम्मच घी। मैं देसी घी का मोयन दे रही हूँ, आप नॉर्मल जो तेल है उसका मोयन भी दे सकते हैं। तो आप चाहे तो घी का मोयन दे, चाहे तेल का मोयन दे। और इसमें घी या तेल आपको अच्छी क्वांटिटी में डालना है। और आपको मतलब पता कैसे करना है कि घी या तेल कितना होना चाहिए, उसके लिए आप पहले दो से तीन चम्मच ऑयल या घी मिला लें, उसे अच्छे से इस तरीके से जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं इसको रब करेंगे। हमको पूरे आटे में इसको रब करना है, या जिसको मोयन देना कहते हैं ना, वैसे मोयन देना है हमें इसको। और उसके बाद आप इसको इसे मुट्ठी बांध के देखें, अगर मुट्ठी स्टेबल है, देखिए ये मैं मुट्ठी बांध रही हूँ लेकिन मुट्ठी देखिए खोलते ही ये बिखर जा रही है, मतलब अभी इसमें मोयन कम है। तो हम इसमें एक से दो चम्मच घी और डाल देंगे। टोटल मैंने इसमें चार चम्मच घी का इस्तेमाल किया है। और इसको इस तरीके से वापस से अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और फिर मुट्ठी बांध के देखें, मुट्ठी देखिए स्टेबल होनी चाहिए इस तरीके की, तो आपका जो मोयन है वो परफेक्ट रहेगा। इसमें तेल या घी थोड़ा ज़्यादा लगता है तभी आपकी कोकी बहुत ही बढ़िया बनती है।
तो बस ये रेडी है। अब इसमें हम डाल देंगे ये जो हमने पानी बनाया है चीनी और पानी वाला, ये भी आपको पूरा एक साथ नहीं डालना है, आपको थोड़ा थोड़ा करके डालना है। आ, हर आटे पे मतलब कोई कोई आटा ज़्यादा सोक करता है, कोई कम सोक करता है, उस अकॉर्डिंग ही आपको बनाना है। अगर आपने एक साथ पूरा डाल दिया और ये आटा गीला हो गया तो आपकी कोकी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। तो आप थोड़ा थोड़ा सा इसको डालते जाएँ और आपको जो आटा लगाना है वो आटा लगाना है एकदम टाइट। ये देखिए हमारा आटा जो लगकर रेडी हो चुका है। आपका जो आटा लगेगा वो बिल्कुल इस तरीके का एकदम स्टिफ होगा। तो जितनी चाशनी यानी जितने पानी की ज़रूरत हो उतना ही आप पानी डालें और आटा इस तरीके का टाइट रखें। और आटे का टेक्सचर मैं आपको दिखाती हूँ, इस तरीके का क्रम्बली होना चाहिए। नॉर्मली जो हम रोटी का आटा लगाते हैं वैसा आटा हमको इसको नहीं लगाना है, जब इससे इसको गैदर करना है। अब इस आटे को हम टू पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। अब मैंने जैसा शुरू में ही बताया, हम दो कोकी के ही आटा लगा रहे हैं, तो इसमें से हमारी दो कोकी बन करके तैयार होगी। इस तरीके से जो लोई है उसको इस तरीके से आप कर लें ताकि बेलने में आसानी हो। अगर आप डायरेक्टली बेलना शुरू करेंगे तो बेलते वक्त ही बिखरने लगेगी। तो बस इसी तरीके से ये दोनों हम रेडी कर लेंगे। अब एक लोई हम ले लेंगे और इसको बेलने के लिए आपको सूखा आटा लगाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें अच्छा खासा मोयन होता है तो बिना चिपके ये अच्छे से निकल आती है। और इसको बेलते वक्त ध्यान दीजिएगा, आपको इसको बार बार में नहीं उठाना है। अगर आप बार बार में उठाएंगे तो ये बेलते टाइम ही टूटने लगेगी। तो चकले को इस तरीके से घुमाते हुए आपको इसे बेलना है। और इसमें जो क्रैक्स आप देख रहे हैं ये बिल्कुल नेचुरल है, मतलब हमारा जो आटा हमने लगाया है वो एकदम परफेक्ट है। तो एक बार जब कोकी पूरी बेल लें तो उसके बाद इसके किनारों को इस तरीके से आप जोड़ सकते हैं। और बस इसके बाद एक बार हल्का सा इस पे बेलन और चला देंगे ताकि ये पूरी इवन हो जाए। और ध्यान रखिएगा बेलते वक्त भी इसको बिल्कुल एक समान बेलें, कहीं से मोटी कहीं से पतली ऐसा ना हो। और ये देखिए इसकी जो थिकनेस होगी कम से कम इतनी मोटी ज़रूर बनाएं, कोकी मोटी ही अच्छी लगती है। अगर आपने इसको पतला बनाया तो ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी खाने में। बस ये बिल्कुल रेडी है। अब इसमें नाइफ़ के यानी चाकू की हेल्प से आप चाहें तो दूरी दूरी पे कट्स लगा सकते हैं, लेकिन मेरी दादी जैसे बनाती थी मैं वैसे बना रही हूँ। तो इस तरीके से हमें इसमें पैटर्न बना लेना है। ऐसा करने से कोकी मोटी होने के बावजूद भी अंदर से अच्छे से सिक जाती है। और ये कट भी बहुत डीप नहीं लगाएं, ऊपर से बस हल्के हल्के से इसमें मार्क्स बना दें। यहाँ हमने एक मोटे तले का तवा लिया है। आपको नॉन स्टिक या पतला तवा नहीं लेना है, एक भारी तो आपको तवा लेना है। तवा मीडियम गर्म हो चुका था तो फ्लेम एकदम धीमी रखी है और एकदम लो फ्लेम पे हमें ये कोकी इस पे डाल देनी है। अब जो प्रोसेस है वो पूरा एकदम लो फ्लेम पे होने वाला है, आपको इसको धीमी आंच पे ही सेकना है। और एक बार एक तरफ से जब एक से दो मिनट बाद ये सिक जाए उसके बाद ही आप पलटे। अगर आपने पहले पलट दी या बार बार इसको पलटा तो आपकी कोकी टूट जाएगी, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। तो एक तरफ से दो मिनट हो चुके हैं, मैं इसे पलट लेती हूँ और मैं वापस बता रही हूँ पूरा प्रोसेस आपको लो फ्लेम पे ही करना है। ये देखिए हल्की हल्की इसमें चित्ती आ गई है, हल्का हल्का ब्राउनिंग आ गई है। दूसरी तरफ से भी सिकने दें।
दूसरी तरफ से भी मैंने इसे पलट लिया था, इस साइड भी अच्छी ब्राउनिंग आ गई है। अब हम इस पर घी या ऑयल जो भी आप लगाना चाहें वो लगा करके अच्छे से हमें इसे सेक लेना है। ध्यान रखिएगा आपको सेकने वाला प्रोसेस भी एकदम लो फ्लेम पे रखना है। और फ्रेंड्स, मैं आपको ये वीडियो थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में दिखा रही हूँ, तो ये मत समझिएगा कि मैंने इसे बार बार में पलटा है। इसे आपको बार बार नहीं पलटना है, एक साइड से जब एक या दो मिनट हो जाए तभी आप पलटें। और देखिए दोनों तरफ से अच्छा सुनहरा कलर आ गया है, तो कोकी हमारी रेडी है। और एक कोकी को सिकने में करीब सात से आठ मिनट का समय लगता है। इसे इस तरीके से एक प्लेट में हम रखते जाएंगे। और ध्यान रखिएगा जो और कोकियाँ हैं वो इनके ऊपर नहीं रखनी है, जैसे हम रोटियाँ रखते हैं वैसे नहीं रखनी है, आपको इनको अलग-अलग रखना है, नहीं तो ये गर्मी से आपस में चिपक जाएंगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये थदड़ी स्पेशल Mitha Lola या फिर MithiKoki बन करके तैयार है। इसे सर्व किया जाता है कैरी के अचार के साथ में या किसी भी अचार के साथ आप इसे खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये लगती है। और एक और ख़ास बात इस रेसिपी की, इसे आप तीन से चार दिन तक किसी एयर टाइट बॉक्स में रख के स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है, इसलिए ट्रैवलिंग के लिए भी ये बेस्ट है। और इसका जो टेक्सचर है ऊपर से एकदम करारा है, अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बनती है और इसका टेस्ट भी बिल्कुल माइल्ड मीठा होता है, यानी बहुत ज़्यादा मीठी नहीं होती है, माइल्ड सी मीठी होती है। तो आप इसे नॉर्मली भी छोटी मोटी भूख में खा सकते हैं। और फ्रेंड्स, जो मेरे सिंधी व्यूवर्स हैं वो तो इसे बनाते ही हैं, तो मेरे जितने भी नॉन सिंधी व्यूवर्स हैं उनसे भी कहूँगी एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। I am sure ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो आप सभी इसे ज़रूर ट्राई करें और आपका फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और मेरे जितने भी सिंधी व्यूवर्स हैं उनको मेरे और मेरे परिवार की तरफ से थदड़ी जी वाधायूं।